नमस्कार दोस्तों Just Fill It चैनल में आपका स्वागत है साउथ इंडस्ट्री और बॉलिवुड से जुड़ी अन्य रोचक बातों के लिए हमारे अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले सितमबर 2022 में रिलीज होने वाली आठ बॉलिवुड फिल्में जो और्डियंस को देंगी नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मन्ट अगर सितमबर महीने की बात करें तो आने वाला ये महीना काफी धमाकेदार होने वाला है होना भी चाहिए क्योंकि इस महीने कई मेगा बॉलिवुड फिल्मों की रिलीज पाइपलाइन में जो है आएए आपको सितमबर 2022 में रिलीज होने वाली कुछ अपक्मिंग बॉलिवुड मूवीज के बारे में बता देते हैं जो आपको नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मंट देने के लिए तयार है एक, कट पुतली इस फिल्म में अक्षय कुमार पुलिस के किरदार में एक सीरियल किले की मड़मिस्ट्री सुलजाते नजर आएंगे इसमें उनके साथ रकुला प्रीट सिंग भी मुख्य भूमिका में हैं खाबरों की माने तो 100 करोड के बजट में बनी इस मूवी ने डिजनी हॉट स्टार को अपने राइट से 150 करोड में बेच दिये हैं ये फिल्म 2 सितंबर को डिजनी हॉट स्टार पर रिलीज की जाएगी 2. ब्राहमास्त्र इस फिल्म में रनवीर कपूर एक शिवा नाम के डीजे की भूमिका निभा रही हैं जो आग से एक अटूट रिष्टा महसूस करता है इसके साथ ही वो अपने अंदर पूरे ब्रहमांड, पूरे जीवन और सृष्टी को मिटा देने वाले पौराने खथियार ब्रहमास्त्र को जगाने की क्षमता को डिसकवा करता है वही दूसरी और बुरी शक्तियां ब्रहमास्त्र पर अपना कंट्रोल पाने की कोशिश में हैं मूवी में रनवीर के अलावा आलिया भट, अमिताब बच्चन, मौनी रोय और नागारजुन भी हैं ये फिल्म 9 सितंबर को रिलीज होगी 3. बबली बाउंसर मधूर भंडार कर द्वारा डाइरेक्ट की गई फिल्म बबली बाउंसर में तमन्ना भाटिया और अभिशेक बजाज लीड रूल में होगे इस फिल्म की उत्तर भारत के वास्तविक बाउंसर टाउन असूला फतेपूर पर आधारित कहानी है ये डिजनी हॉट स्टार पर 23 सितंबर को रिलीज होगी 4. सिया फिल्म सिया में एक छोटे शहर की लड़की न्याई के लिए लड़ने का फैसला करती है और दमनकारी पित्र सत्तात्मक समाज के खिलाफ तमाम मुश्किलों के बीचे कांदोलन की शुरुआत करती है ये साल 2017 में इसी नाम से आई साउथ की फिल्म की रिमेक है इसे पुशकर और गायतरी ने डाइरेक्ट किया है मूवी में रितिक रोशन एक खुनखार गेंग्स्टर टाइप किरदार निभा रही है वही सैफ अली खान एक पुलिस के रोल में है इस मूवी का लोगों को बेसबरी से इंतजार है ये 30 सितंबर को रिलीज होगी 6. दोखा ये फिल्म एक निश्चित क्षेत्र में अपराध के इर्द गिर्द गूमती है जिसके पीछे की सच्चाई का पता एक आदमी खोजने निकल पड़ता है एवल एकी सवाल जेहन में रह जाता है क्या वो इसका पता लगा पाएगा मूवी में आर्माधवन, खुशाली कुमार, दर्शन कुमार और अपारशक्ती कुराना लीड रोल में है ये फिल्म 23 सितंबर को रिलीज होगी 7. जोगी दिलजीत दोसांच स्टार फिल्म, जोगी, दोस्ती पर आधारित है इसमें उनके अलावा हितें तेजवानी, मुहम्मद जीहांद भी मुख्य भूमिका में है फिल्म नेट्फलिक्स पर 16 सितंबर को रिलीज होगी 8. खुदा हाफिस चैप्टर 2 ये मुवी 2020 में आई ए मुवी खुदा हाफिस का सेक्वल है इस एक्षिन पैक्च मुवी में विद्यूत जामवाल और शिवाली का ओबरोई लीड रोल में दिखाई देंगे ये मुवी एक पेरेंट्स के इर्द गिर्द घूमती है जो अपने खोई हुए बच्चे को ढूंडने के लिए कुछ भी करने को तयार है फिल्म 2 सितंबर को Z5 पर रिलीज होगी उमीद है कि आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी साथ ही साथ इंडस्ट्री और बॉलिवुड से जुड़ी अन्य रोचक बातों के लिए हमारे अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले